हेलो एवरीवन, आज है नाइन्थ जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Delta Corp के बारे में। आज देखा जाए तो तकरीबन डेढ़ परसेंट की गिरावट है और गिरावट अगर आप देखोगे तो भैया पहले तकरीबन एक सौ पैंतालीस रुपये से भी ऊपर था, लेकिन बाद में यहाँ पर गिरावट देखने को मिली और नंबर्स भी आए हैं, इनके रिजल्ट्स भी सामने आए हैं। बात करेंगे वीडियो में इसके बारे में जो कि काफ़ी ख़राब है। देखिए वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो एक सौ चालीस रुपये के आसपास शेयर है, गिरावट डेफिनेटली है। यहाँ पर एक महीने का ग्राफ देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स रही, तेज़ी आई एक झटके में। अगर आप देखो यहाँ पर तो एक सौ इक्कीस रुपये से ऐसा भागा, एक सौ पैंतालीस, एक सौ पचास पे गया, वापस से गिरावट शुरू हुई, वापस से तेज़ी आई, अब वापस गिरावट शुरू हो जाएगी क्योंकि जो नंबर्स आए हैं वो उतने भी ज़्यादा इंकरेजिंग तो नहीं है जो इनके नतीजे आए हैं वो। और यहाँ पर अगर आप एक साल का ग्राफ देखोगे तो भाई साहब लगातार गिरावट आई है। गिरावट की शुरुआत यहाँ पर तब हुई थी जब भैया जीएसटी ने इनको नोटिस भेजा था, जो जीएसटी डिपार्टमेंट है उन्होंने यहाँ पर नोटिस भेजा था इसको। इसके अलावा भाई साहब जो टैक्स बढ़ोतरी करी गई है ना, स्किल बेस्ड गेमिंग हो या कुछ भी हो, टैक्स बढ़ोतरी जो करी गई है उसने इनकी और कमर तोड़ दी। तो यहाँ पर एक साल में तो और गिरा है, जबकि बाज़ार बहुत अच्छे मूड में रहा है। पिछले एक साल में भैया खूब पैसा बना कर दिया है बाज़ारों ने, लेकिन यहाँ पर वो चीज़ मिसिंग है। अगर हम इसके रिजल्ट्स वगैरह के बारे में देखें तो नतीजे बहुत ख़राब आए हैं। पिछले साल के मुकाबले तो और भी ज़्यादा ख़राब है, पिछले क्वार्टर के मुकाबले तो ख़राब है ही, पिछले साल के मुकाबले और भी ज़्यादा ख़राब है। एक सौ अस्सी करोड़ के आसपास का इनका रेवेन्यू रहा, जो कि इससे पहले के क्वार्टर में एक सौ पचानवे करोड़ था और पिछले साल इसी क्वार्टर में दो सौ साठ करोड़ का रेवेन्यू था। तो आप देखो रेवेन्यू में कितना ड्रास्टिक डिक्लाइन हमें यहाँ पर देखने को मिला है। काफ़ी बड़ा डिक्लाइन मैं कहूँगा कि यहाँ पर रेवेन्यू वाइज हमें देखने को मिल रहा है। और सबसे बड़ा डिक्लाइन जो देखने को मिला है वो रेवेन्यू से ज़्यादा प्रॉफिट में देखने को मिला है। प्रॉफिट है अभी भी, ठीक है, प्रॉफिट है, लेकिन सिर्फ इक्कीस करोड़ का प्रॉफिट, इक्कीस से बाईस करोड़ का प्रॉफिट है यहाँ पर, जो कि इससे पहले के क्वार्टर में बहत्तर करोड़ का था, इससे पहले के क्वार्टर में, और पिछले साल इसी क्वार्टर में अड़सठ करोड़ का प्रॉफिट था। तो काफ़ी बड़ा मेजर डिक्लाइन मैं कहूँगा यहाँ पर वो आया है इनके प्रॉफिट्स में। प्रॉफिट्स में यहाँ पर मेजर डिक्लाइन हमें देखने को मिल रहा है। और जाहिर सी बात जो, जो, जो टैक्स बढ़ाए गए हैं वो एक मेन रीज़न है। इसके अलावा अगर इतना सारा टैक्स होगा तो कहीं ना कहीं जाहिर सी बात है लोग थोड़ा बहुत तो हिचकिचाएंगे यहाँ पर ज़रूर, थोड़ा बहुत यहाँ पर मतलब हिचकिचाना इनका बनता भी है। और टैक्स एक्सपांस यहाँ पर मेरे हिसाब से ज़रूर यहाँ पर रहा है, जो पहले से ही कट जाता है वो वाला टैक्स की मैं हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। और रेवेन्यू में जो मेजर डिक्लाइन आया है वो भी एक सबसे बड़ी वजह है कि बहुत मेजर डिक्लाइन रेवेन्यू में देखने को मिला है, और ये एक यहाँ पर बड़ी वजह मैं कहूँगा। और हालांकि इन्होंने डिविडेंड भी अनाउंस करा है, एक रुपये पच्चीस पैसे का डिविडेंड भी इस, इस कंपनी ने अनाउंस करा हुआ है, जो कि मेरे हिसाब से अच्छा है। लेकिन फिर भी देखो यार, फ्यूचर मुझे जहाँ जहाँ तक लगता है कि यहाँ से ग्रो करना इनके लिए मुश्किल होगा फ्यूचर में, क्योंकि जिस तरीके से गवर्नमेंट जो है वो पीछे पड़ी हुई है, खास करके ऐसी कंपनियों के ऊपर जो मतलब जुआ सट्टा कह लो, आप जो भी कह लो, ठीक है, तो कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में मेरे हिसाब से दिक्कत तो होगी। यहाँ पर अगर आप देखो तो इनका रेवेन्यू सॉरी प्रॉफिट तकरीबन 22 करोड़ के आसपास का रहा, जो कि काफ़ी बड़ा डाउनवर्ड्स इनके लिए कह सकते हैं, तकरीबन 68% का डिक्लाइन यहाँ पर देखने को मिला है। डिविडेंड हालांकि ज़रूर है, एक रुपये पे पच्चीस पैसे का यहाँ पर डिविडेंड देखने को मिला है। यहाँ पर Delta Corp also said that its board has approved the appointment of the Tara Subramaniam and Pankaj Razdan as additional director as a non executive independent tenure for five years. पाँच साल के लिए डेफिनेटली ये ज्वाइन कर रहे हैं यहाँ पर, लेकिन वो कोई इतनी बड़ी खबर नहीं है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो the stock has made some gain in last one month following the speculation that the gaming firm will receive some relief from the GST council. जो भैया नोटिफिकेशन जो जा रही थी इतने टाइम से कि भाई साहब इतना पैसा चुकाओ, इतना पैसा चुकाओ, तो पिछले कुछ महीनों से अगेन स्पेकुलेशन बीच बीच में आते रहेंगे कि थोड़ा बहुत राहत मिलेगा, ये मिलेगा, वो मिलेगा, लेकिन देखते हैं जब मिलेगा तब की बात तब करेंगे। लेकिन यहाँ पर देखना इंपॉर्टेंट होगा कि आने वाले टाइम में टैक्स में तो मुझे लगता नहीं कि बेनिफिट कोई होने वाला है। यहाँ पर अगर आप देखो, however the council concluded with the no relief in disappointment for the industry, the sector was also hoping that the council will review the 28% rate levied. जो अभी अगर आप देखो तो अपफ्रंट 28% का जो यहाँ पर लगा है जीएसटी, वो इनके लिए मतलब काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें पैदा कर रहा है। और जहाँ तक Delta Corp में आज वॉल्यूम देखें तो 77 लाख से भी ज़्यादा के शेयर्स यहाँ पर ट्रेड होते नजर आए हैं। कंपनी का जो मार्केट कैप है वो तकरीबन छोटा मतलब 3,825 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। इससे 10 गुना ज़्यादा, मतलब इससे कई ज़्यादा तो इनसे जीएसटी मांगा गया था, आपको पता हो तो। और जहाँ तक बात करी जाए इस कंपनी में तो according to money control user बेचने की बात कोई नहीं कर, हर कोई कह रहा है खरीदारी करो और बने रहो, मेरा ये मानना नहीं है यहाँ पर, ठीक है। और जहाँ तक डिविडेंड की बात करें तो एक रुपये पच्चीस पैसे का अनाउंस हुआ है, पिछले साल भी उतना ही अनाउंस हुआ था, इससे पहले भी उतना ही था, तो डिविडेंड ठीक ठाक ही पे करा है। और जो नंबर्स वाइज अगर आप देखोगे रेवेन्यू के तो लगातार डिक्लाइन वाला हम हम देख रहे हैं, और अभी ये और डिक्लाइन वाला ही फेज रहा है, 180 करोड़ के आसपास का इनका रेवेन्यू देखने को मिला है। तो ग्राफ तो गिर रहा है इनका रेवेन्यू का, ठीक है, ग्राफ तो गिर रहा है। अगर हम प्रॉफिट्स की बात करेंगे तो प्रॉफिट में भी यहाँ पर दिक्कतें हैं, इस बार तो सिर्फ 22 करोड़ में सिमट गया है प्रॉफिट, जो कि ख़राब है, काफ़ी ख़राब है। और जहाँ तक वैल्यूएशन के बारे में देखा जाए तो 15 का पी है, देखने में सस्ता लग सकता है क्योंकि सेक्टर पी 41 का है, लेकिन जिस तरीके से नंबर्स ख़राब आए हैं डेफिनेटली ये और ज़्यादा इसके पी को बढ़ा देगा, इसके पी रेशियो को और ज़्यादा बढ़ा देगा ये। और कोई भी एनालिस्ट खरीदारी की बात नहीं कर रहे, फाइनेंशियल्स देखोगे इस कंपनी को तो, तो जैसे कि मैंने कहा कि नंबर उतने ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं आए हैं इस बार, जो नंबर है वो उतने ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है। शेयर होल्डिंग को लेकर देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग 33.26% की है, म्यूचुअल फंड के पास 8.90% की होल्डिंग है, और देखा जाए तो जम के बिकवाली हुई है म्यूचुअल फंड की।
17.92% से बेच बेच कर 8.90% पर आए हैं और सारा माल चिपकाया गया है रिटेल इन्वेस्टर्स को। इवन अगर आप यहाँ पर ये देखोगे एफ आईज भी 6.68% से बेच बेच कर 1.91 पर आ गई है। खरीद कौन रहा है? छोटे निवेशक। 24.37% से वही छोटे निवेशक खरीद खरीद कर 41.60 पर आ गए। इवन अदर पार्टीज भी अगर आप देखोगे तो अदर पार्टीज की होल्डिंग पहले 17.62% थी, वो भी बेचकर 14.23 पर आ गए। मतलब म्यूचुअल फंड ने जम के बेचा, एफ आईज ने जम के बेचा, अदर पार्टीज ने जम के बेचा, खरीद रहे हैं रिटेल इन्वेस्टर ये उम्मीद में कि थोड़ी बहुत राहत मिलेगी। लेकिन भाई साहब देखो, इमोशन से सोचना बंद करो, पहली चीज़ तो ये मैं कहूँगा, क्योंकि आप ये सोचो कि बाज़ार ने पिछले एक साल में कितना अच्छा पैसा बना कर दिया है, लेकिन ये इसका रिटर्न नेगेटिव में है। और अभी भी अगर आप देखो, देखो मैं मानता हूँ कि इनके कसिनोज़ काफ़ी बढ़िया है, ठीक है। गोवा में अगर आप देखोगे का, काफ़ी बड़े बड़े कसिनोज़ है, क्रूज़ कसिनो कह लो ये इनके, ठीक है। इनके हॉस्पिटैलिटी का भी इनका बिजनेस है जो कि और भी अच्छा है यहाँ पर। लेकिन गोवा के बाहर सिक्किम में लंबे समय से कोशिश इनकी चल रही है, इवन दमन में भी इनका खुलने वाला है, ठीक है, कोशिश कर रहे हैं, लेकिन लाइसेंसेस की जो प्रोसेस होती है वो काफ़ी ट्रिकी प्रोसेस होती है और अभी भी मिलने में टाइम वगैरह लगता है। तो देखते हैं कि क्या चीज़ें हो पाएगी। यहाँ पर ओवरऑल मैं इतना ही कहूँगा कि हर कोई बेच रहा है, हर कोई रिटेल इन्वेस्टर ही सिर्फ खरीद रहा है यहाँ पर। तो ये सेंटिमेंट पहले चेंज होना चाहिए। और अभी के लिए Delta Corp के जो नंबर्स आए वो बिल्कुल भी मुझे एंकरेज करने वाले तो नहीं लगते हैं, और यही वजह है कि मुझे अब भी लगता है कि देखो बीच बीच में ये अटेम्प्ट करेगा तेज़ी दिखाने का जो कि कर रहा है, और जो जो रिजल्ट्स आए हैं उसका मैं कोई बहुत बड़ा अच्छा पॉजिटिव इम्पैक्ट मैं नहीं मानता हूँ कि आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कल जब बाज़ार खुलेगा तो यहाँ पर। तो यही कहूँगा मैं आपसे कि नज़र रखिएगा इस कंपनी के ऊपर, कल का दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसके लिए। और अगेन मैं कहूँगा कि ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस यहाँ पर नहीं है मेरी। वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल वगैरह पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। Delta Corp के बारे में क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.